आप लोग मुझे देख के सोचते होंगे कि धोबी थी, मतलब धोबी मीन्स मेरा कोई कास्ट को लेके पर्टिकुलर वर्ड नहीं है, मैं ऐसे बोल रहा हूँ जैसे लॉन्ड्री वाली, कपड़े धोने वाली थी, क्या थी मैं, जब देखो तब कपड़े ही धोती रहती हूँ। और ऐसे होता है ना कि इतने लोग घर में हैं नहीं, लेकिन मुझे खुद को ही समझ में नहीं आता इतने कपड़े इकट्ठे हो कैसे जाते, जबकि मैं आधे धो रही हूँ आज, वो आधे मैंने छांट के रख दिए कि फिर अगले बार में धुलूँगी। बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं, हालांकि हम घर में तीन ही लोग हैं, पर फिर भी इतने, और सबसे ज़्यादा मेरे ही होते हैं। एक दिन छोड़ के एक दिन हमारे इधर नल आता है तो उसकी वजह से भी शायद मैं एक दिन छोड़ के एक दिन कपड़े धोती हूँ, इस वजह से भी हो जाते हैं। फिर प्लस अगर क्लीनिंग करी है, बेड सीटें चेंज करी है तो उसकी भी बेड सीटें वगैरह हो जाती है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं मेरे। और आजकल भागदौड़ भी लगी हुई है मायके से लेके यहाँ तक, यहाँ से फिर मायके, मायके से यहाँ, तो उसकी वजह से भी बराबर से काम हो नहीं रहा है घर का। तो मैं आज घर पे आज नहीं रुकी थी, कल रुकी थी, लेकिन कल मैंने फिर मेरी तबीयत नहीं, मुझे ऐसे अच्छा नहीं लगा कि ठीक थी पर नहीं जमा मेरे को काम करने का, तो मैंने कल भी नहीं करा था। और आज मुझे वापस मायके जाना है और फिर ये घर का काम, तो कभी-कभी सर चकरा जाता है मेरा खुद का ही। लेकिन इतना जितना सोचते हैं उतना टफ नहीं है, आप डेली वेयर क्लॉथ को बहुत इजीली क्विकली धो सकते हो। ये मेरे डेली वेयर के ही कपड़े हैं, मैं मायके जाती हूँ तो लहंगे ओढ़नी पहनती हूँ, यहाँ रहती हूँ तो सूट या लोअर टी शर्ट कुछ ऐसे पहन लेती हूँ। तो ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं मेरे, और कुछ नहीं करती हूँ मैं इतना बहुत कि बहुत मेहनत, खैर ताकत तो लगती है कपड़े धोने में, लेकिन मैंने पहले सबसे पहले मैं पानी पानी में थोड़ा सा सर्फ डाल के जो भी मेरे कपड़े हैं उनको भिगो के रख देती हूँ, ताकि उनकी जो भी मेल वगैरह है वो अच्छे से गल जाए, और थोड़ा सा ब्रश घुमाने से ही फिर वो साफ़ हो जाते हैं। और मैं ओनली डिटर्जेंट से कपड़े धोती हूँ, बहुत ज़रूरत होती है तब मैं साबुन यूज़ करती हूँ। साबुन से मुझे मतलब ज़ोर आता है उसको लगाने में, सर्फ को डाला, अच्छे से ब्रश घुमाया और कपड़े धुल जाते हैं, इजीली भी धुल जाते हैं मेरे, और अच्छे साफ़ सुथरे भी हो जाते हैं। तो अगर आपको भी डेली वेयर क्लॉथ धोने हैं बहुत इजीली और क्विकली की बहुत सारे कपड़े हैं और आपको धुलने हैं, तो आप इस तरीके से धुल सकते हो कि सबसे पहले आप बाल्टी में सर्फ डालिए, पानी मिलाइए, फिर अच्छे से झाग आने तक उसको हिलाइए पानी और सर्फ को। उसके बाद भिगो के छोड़ दीजिए, कम से कम आप आधा घंटा एक घंटा छोड़ दीजिए। उसके बाद आप ज़्यादा इतनी आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे दो चार बार हाथ मारे, ब्रश घुमाया और कपड़े साफ़ हो जाते हैं। और मेरे बेड सीटें भी धुलनी थी दो, तो वो भी मैंने धुल ली है। और जैसे ही मैंने कपड़ों को अच्छे से ब्रश घुमा के ऐसे साफ़ कर लिया, उसके बाद मैं उनको पानी से खंगाल खंगाल के एकदम से सुखा रही थी।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आप सबका आपके अपने YouTube channel ROYAL MEENA vlog Be Happy में वेलकम करती हूँ मैं ललिता मीणा। क्योंकि मैं पहले भूल गई थी, पहले कुछ और बोलने लग गई थी मतलब कपड़े धोने के बारे में, इसलिए अब आपका वेलकम कर रही हूँ। और उम्मीद करती हूँ कि आप सब मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी फैमिली के साथ अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं फर्स्ट में आपको लाइक सब्सक्राइब की नहीं बोलती हूँ, क्योंकि जब देखोगे नहीं तो क्या लाइक और क्या सब्सक्राइब करोगे, इसलिए बीच में बोल रही हूँ। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपना प्यार और सपोर्ट मेरे साथ बनाए रखिए। और मेरे धुल चुके हैं सारे कपड़े अब, ये देखिए, इनको नहीं देख के लग रहा है कि ये पूरा धोबी घाट ही लगता है जब भी लगता है मेरे घर में। और बाहर का ये व्यू देखिए कितना शानदार मौसम हो रखा है आज। और पेड़ वेड़ है तो हरे भरे है, तो मेरे को यहाँ पे देख के बहुत अच्छा लगता है। और कपड़े वपड़े धुलने के बाद मैं नहा के आ चुकी हूँ और अब हो रही है मेरे मतलब मायके जाने की तैयारी, क्योंकि यहाँ की ड्यूटी ख़त्म अब मेरी, अब मायके ड्यूटी लगेगी तो वहाँ जाने की तैयारी हो रही है। और मेरे भाई ने फ़ोन किया था कि मतलब तैयार रहना। अ, मेरा भतीजा भी स्कूल गया था और घर पे मम्मी के अलावा कोई नहीं था, तो पापा को ज़्यादा देर छोड़ नहीं सकते हैं। मम्मी से उठाने बिठाने में थोड़ा नहीं आता, उनके पैर का ऑपरेशन हुआ पापा के, तो उठाना बिठाना प-, पड़ता है। मतलब अगर उनको लेट बात भी करना है तो कोई दूसरा उठा के फिर करवाता है तब है। तो दस मिनट का ही रास्ता है, तो दस मिनट तो मम्मी संभाल लेगी। तो फटाफट से मैं आ गई थी यहाँ पे, मतलब वहाँ से फ्री होके मायके पहुँच चुकी हूँ। और यहाँ आने के बाद पता चला कि आज पापा ने सबको बहुत तंग किया, मतलब तंग से मीन्स सबको उनके पास बैठे ही रहना पड़ा था, कोई इधर उधर नहीं उठ सकता था, उनको छोड़ के इधर उधर नहीं जा सकता था। तबीयत, तबीयत तो ठीक थी, लेकिन पैर में दर्द होता है और वो भूल जाते हैं तो उठ के चलने लगते हैं, इसकी वजह से वहाँ उनके पास ही बैठे रहना पड़ा। तो और तो सारा काम हो गया था आज, साफ़ सफाई हो गई थी, रोटी नहीं बनी थी, तो फिर मैंने जाके घर पे जाने के बाद चूल्हे पे रोटी बना दी थी। और इतनी आदत मुझे है नहीं ले तो मेरी रोटियाँ वोटियाँ भी जल जाती थोड़ी बहुत। और गांव है, खुला एरिया है, तो थोड़ी मक्खियाँ मक्खियाँ भी रहती है। और मैं सोच रही हूँ इस चूल्हे को थोड़ा लीप वीप के सही करूँ, लेकिन यहाँ पे गांव, गांव मेरा ऐसा है ना तो पानी पीने की व्यवस्था है, <laughs> पीने का पानी बहुत दूर से आता है, और ना ऐसे मिट्टियाँ मिट्टियाँ कहीं बहुत दूर मिलती है, तो शायद कहीं से ले जाऊँगी फिर बाद में इसको साफ़ करूँगी। और अभी है दोपहर का वक्त, तो मम्मी उधर सो रही थी, मैं भी यहीं लेटी हुई, पापा इधर ही चारपाई पे थे। अ, मतलब मम्मी और भाई रात भर जागे रहते हैं, पापा का ध्यान ही रखते हैं। तो मैंने जाते से ही इनको बोल दिया था कि आप लोग खाना वाना खा लो और सो जाओ, मैं बैठी हूँ पापा के पास। और अब हो चुका है शाम का टाइम, तो मैंने पापा को पूछा कि चाय पियोगे, तो इन्होंने बोला हाँ पीऊँगा। तो मैंने फटाफट से चाय बना के इनको दे दी थी और हम लोग भी पी रहे थे। और शाम का इनका खाना वगैरह बना के मैं आठ बजे वापस यहाँ पे जहाँ मैं रहती हूँ आ गई थी।
दिन भर रुक गई थी और यहाँ आने के बाद फिर वापस यहाँ की ड्यूटी स्टार्ट मेरी। तो रोटियाँ वोटियाँ बना ली और फिर खाने पीने में ही मेरे नौ, साढ़े नौ बज गए थे। इतना टाइम हो जाता है मायके से उधर से रवाना होने में, वहाँ का खाना वाना बना के फिर इधर आने में मेरे को साढ़े सात, आठ बज जाते हैं। तो इस वजह से थोड़ी लेट हो जाती हूँ। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, कर दी, कर दीजिएगा। <laughs> पता नहीं कभी कभी ज़ुबानी अटक जाती है। Thanks for watching, bye bye. और आप लोग भी आ जाइए खाना खा लीजिए।